एक बार एक साधारण गाँव में राज नाम का एक गरीब आदमी रहता था। अपने अल्प साधनों के बावजूद राज अपनी दयालुता और उदारता के लिए जाने जाते थे। एक दिन जब वह अपने छोटे से खेत में जुताई कर रहा था, उसकी नजर एक पुराने धूल भरे दीपक पर पड़ी। उसने उसे रगड़ा और उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि एक जिन्न बाहर आया और उसने तीन इच्छाएँ पेश कीं। राज निस्वार्थ भाव से अपने गाँव की खुशहाली की कामना करते थे। अचानक गाँव बदल गया। बंजर जमीनें फसलों से लहलहा उठीं और कभी सूखी पड़ी नदी बिल्कुल साफ पानी से बहने लगी। अपनी दूसरी इच्छा के लिए राज ने अपने साथी ग्रामीणों के स्वास्थ्य और खुशी की कामना की। बीमारियाँ गायब हो गईं और सड़कों पर हँसी गूंज उठी। अपनी अंतिम इच्छा के साथ राज ने दीपक को छुपाने के लिए कहा, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि कोई भी इसकी शक्ति का दुरुपयोग नहीं करेगा। जिन्होंने उसकी इच्छा पूरी कर दी और गायब हो गया। राज अपने विनम्र जीवन में लौट आए, यह जानकर संतुष्ट थे कि सच्चा जादू संपत्ति में नहीं, बल्कि उन लोगों के दिलों में है जो निस्वार्थ रूप से दूसरों की परवाह करते हैं।